Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम थोड़ा सा मुश्किल टॉपिक लेकिन उसे आसान वे में समझने वाले हैं, यानी कि इजी वे में समझने वाले हैं, जिसका नाम है Standard Deviation. काफ़ी सारे स्टूडेंट इस टॉपिक को काफ़ी डिफिकल्ट मानते हैं क्योंकि इसमें अंडर रूट आ जाता है और उसे सॉल्व करना थोड़ा डिफिकल्ट लगता है। बट गाइस बहुत आसान है ये टॉपिक अगर आप समझ लो एक बार, और बहुत सारे फॉर्मूलेज इसके नहीं करने हैं, आपको सिंपल दो फॉर्मूले पर अपने पूरा चैप्टर को कंप्लीट करना है। लाइक like, वो आपको क्वेश्चन में सिर्फ Standard Deviation पूछते हैं, वो ये नहीं कहते कि आपको किस मेथड से सॉल्व करना है। तो आप सिर्फ दो फॉर्मूले के थ्रू इसको सीखो, आसान रहेगा और ना ही आपको ज़्यादा कंफ्यूजन रहेगी। तो सबसे पहला हम मेथड जो लेते हैं गाइज वो है एक्चुअल मीन मेथड, ठीक है। दूसरा है डायरेक्ट मेथड। अब मैं आपको बताऊंगी कि कौन सी स्थिति में आपको कौन सा मेथड यूज करना है। बस ये वीडियो को एंड तक जरूर देखना और सच में आपको बहुत आसानी से समझ आ जाएगा। देखो सबसे पहले तो Standard Deviation का गाइस जो साइन होता है वो इस तरीके से होता है जैसे आधा न बनाया हो हमने, ये Standard Deviation का साइन होता है। और इसको सॉल्व कैसे करते हैं, इसका फॉर्मूला क्या है, under root summation x square upon में एन, ठीक है, एक्स जो कि स्मॉल एक्स है। ये एक्चुअल मीन मेथड है, इसका मतलब है आपको एक्चुअली मीन को फाइंड आउट करना है। हमारे पास अभी individual series है, ठीक है, जिसके साथ फ्रीक्वेंसी नहीं होती। तो individual series में हमें अगर मीन निकालना हो हम निकाल सकते हैं। कैसा मीन का फॉर्मूला क्या होता है गाइस, समेशन एक्स अपॉन में एन। अगर हम इसका समेशन करें तो देखो कितना आता है, 150। 150 डिवाइडेड बाय 5 आइटम्स हैं, तो मीन आ गया हमारा 30। अब एक्चुअल मीन के थ्रू हमें स्मॉल एक्स निकालना है, जो क्या होता है एक्स माइनस मीन, यानी कि इस सीरीज में से हमें 30 माइनस करते हुए जाना है। तो 10 minus 30 minus 20, 20 minus 30 minus 10, 0, 40 minus 30, 10, 20। अब हमें x का स्क्वायर करना है, तो x का स्क्वायर कर लेंगे। 20 का स्क्वायर होता है 400, 100, 0, 100, 400। ये आ गया गाइस हमारा 1000, राइट। अब हमें बस इसे सॉल्व करना है, तो Standard Deviation का साइन लगाएंगे, small x 1000 divided by N कितना था गाइस, हमारी कितनी आइटम्स थी, ये 5 थी, तो ये आ गया अंडर रूट में 200। अब हमें इसका रूट निकालना है, तो 200 का रूट आप लोगों को आना चाहिए, अगर नहीं आता तो भी आप सीख सकते हो गाइस। लाइक आपको इसके 2 के पेयर बनाने होते हैं बैक से, मतलब पीछे से आपके 2, फिर यहाँ पे सिर्फ एक बच रहा है, इसके साथ कोई एक नंबर नहीं है, तो यहाँ पर 2 और यहाँ पर 1 है, ठीक है, यानी कि 2 0 है, यानी कि आपको पेयर बनाते हुए चलना है। तो आपने यहाँ पे पेयर बनाया, 2 का कोई पेयर नहीं है, 0 का पेयर है, ठीक है। अब हमें कुछ ऐसा नंबर लेना है जो टू टू बन के आए मल्टीप्लाई होकर, या फिर उससे कोई कम, ठीक है। तो हमें पता है 2 टू ज़ा करेंगे तो 4 होगा, लेकिन 1 वन ज़ा करेंगे तो 1 आएगा, ठीक है।
अब टू में से अगर वन गया तो कितना आया? वन। ये आपकी एक स्टेज क्लियर हो गई। अब आपको जैसे डिवाइड में हम सिर्फ एक नंबर आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे दो नंबर आगे बढ़ते हैं। अब हमारे दो जीरो तर के आ जाएंगे और ये नंबर इसमें प्लस हो जाएगा, तो वन प्लस वन टू। अब हमें किसी ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करना है गाइज, ये टू के साथ जो खाली जगह है इसको वन से करेंगे तो नीचे भी वन से, ट्वेंटी वन वन सा ट्वेंटी वन, या फिर हम लेंगे टू तो नीचे भी टू, ट्वेंटी टू टू ज़ा फोर्टी फोर, ठीक है। तो ऐसे, ऐसा कोई नंबर लेना है जो या तो सौ बनता हो या सौ से कम हो। तो हम यहाँ पर अगर थ्री लें तो थ्री कितना आएगा? नाइन सिक्सटी नाइन। फोर लें तो फोर कितना आएगा? तो ये फोर पे जाएगा, यानी कि ट्वेंटी फोर फोर सा। तो आपको मल्टीपल में ये देखना होता है। तो ये आ गया नाइन्टी सिक्स। अब यहाँ पर सिर्फ आया फोर, ठीक है। अब फोर नहीं जा सकता, राइट, फोर नहीं जा सकता, तो हम यहाँ क्या लगा देंगे? पॉइंट। यहाँ आ जाएगा twenty four plus four twenty eight. अब हमें नेक्स्ट टर्म ढूंढनी है, ठीक है। तो अगर Standard Deviation के लिए आपको रूट निकालना नहीं आता तो गाइस कमेंट में शेयर करना, मैं रूट की एक अलग से वीडियो बना दूंगी जिसमें आप आसानी से इसे समझ सकते हो। तो अब हम अगर इसे सॉल्व करें गाइस तो ये आएगा आपका दो जीरो आ गई यहाँ पे, तो टू एटी वन पे जाएगा ये, तो कितना आ रहा है? फोर्टीन पॉइंट वन, यानी कि अगर मैंने अंडर रूट टू हंड्रेड का किया तो फोर्टीन पॉइंट वन आ गया हमारा क्या? Standard deviation. लेकिन ये किस मेथड से सॉल्व करने पर आया है? हमारे एक्चुअल मीन मेथड। एक बार हम लोग चेक कर लेते हैं कि आंसर क्या यही आ रहा है। यस, आंसर यही आ रहा है फोर्टीन पॉइंट वन, ठीक है। तो आप इस तरीके से इसे सॉल्व कर सकते हो। अब मैं आपको बताती हूँ कि डायरेक्ट मेथड इससे कितना ज़्यादा आसान है। हमने यहाँ पे मल्टीप्लाई किया, मतलब मल्टीप्लाई कर रही हूँ, सॉरी माइनस किया था, उसके बाद उसका स्क्वायर किया था, तो काफ़ी सारी चीज़ें थी, राइट। लेकिन अब अगर आपका आंसर पॉइंट में आता है गाइस, पॉइंट बोले तो अगर मेरा यहाँ पे थर्टी पॉइंट फाइव आता तो आप सोचो कैलकुलेशन कितनी बड़ी हो जाती, ten minus thirty point five, twenty minus thirty point five, तो यहाँ पर भी हमारा पॉइंट में आ रहा होता, फिर उसको स्क्वायर करना बड़ा मुश्किल हो जाता। तो अगर आपका आंसर मीन अगर आपका पॉइंट में आता है, मीन अगर आपका पॉइंट में आता है गाइस, तो आपको एक्चुअल मीन मेथड यूज नहीं करना, ठीक है। आपको कौन सा मेथड यूज करना है? डायरेक्ट मेथड, जो कि बहुत आसान है। उसमें आपको ये स्टेप और ये नहीं करने होते, यानी कि इन दो स्टेप को हम काट देंगे, हमें सिर्फ करना होगा एक्स का स्क्वायर, यानी कि इसका स्क्वायर। कब? जब हमारा मीन अगर आपका पॉइंट में आता है तो आप वो मेथड चूज कर सकते हो, या फिर पॉइंट में नहीं भी आता तो भी चूज कर सकते हो। बट अगर पॉइंट में आता है और आप ये मेथड चूज करते हो तो आपका क्वेश्चन में आंसर आना बहुत इंपॉसिबल हो जाता है, क्योंकि पॉइंट का स्क्वायर निकालना मुश्किल हो जाता है। अब यहाँ पर हम इसका स्क्वायर करें, टेन का स्क्वायर हंड्रेड, ये आ गया गाइस हमारा कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो अब इसमें फॉर्मूला क्या है, देखो फॉर्मूला है हमारा, इसको पहले प्लस कर लेते हैं हम लोग। ये हो गया पाँच हज़ार पचपन सौ रुपये, ठीक है, पचपन सौ रुपये नहीं पचपन सौ, ठीक है। अब under root summation x square हमारा कितना आ रहा है, पचपन सौ डिवाइडेड बाय एन कितना था हमारा फाइव, माइनस मीन कितना आया हमारा थर्टी का स्क्वायर, ठीक है। अब ये आ गया गाइज हमारा ग्यारह सौ माइनस नौ सौ, ये आ गया टू हंड्रेड और टू हंड्रेड का हमने ऑलरेडी निकाल लिया फोर्टीन पॉइंट वन। तो इस तरीके से आप इसे बहुत आसानी से सॉल्व कर सकते हो। बस जब आपका मीन पॉइंट में आएगा तो आपको डायरेक्ट मेथड पे कूद पड़ना है, डायरेक्ट मेथड ही करना है। लेकिन अगर आपका मीन पॉइंट में नहीं आता तो आपके पास ऑप्शन रहती है कि अगर आपको ये मेथड इजी लगता है तो आप एक्चुअल मीन से कर सकते हो या फिर डायरेक्ट से। तो आपके पास ऑप्शन रहेगी कब, जब आपका आंसर पॉइंट में नहीं आ रहा। लेकिन अगर पॉइंट में आ रहा है तो इधर कूद पड़ो डायरेक्ट मेथड पे, ये मेथड में अपना टाइम वेस्ट नहीं करना। तो इस तरीके से आप Standard deviation निकाल सकते हो गाइस। और अगर आपको रूट निकालने में कोई प्रॉब्लम है तो उसकी भी क्लास ले लूँगी, आप कमेंट के थ्रू बस एक बार शेयर करना। Thank you.